हेलो एवरीवन, मैं राजकुमार आप सभी का welcome करता हूं मेरे अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म Teacher Gyan पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपने देखेंगे कि पे मैनेजर पोर्टल पर ऑटो सैलरी प्रोसेस की प्रक्रिया क्या रहेगी, किस डेट तक आपको क्या क्या कार्य यहां पर करने रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, अपना आज का वीडियो बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यदि आप यहाँ देखते हैं तो आप देख सकते हैं वेतन बिल ऑटोमेशन प्रक्रिया का यहाँ विवरण मैंने दिया है। सबसे पहले किस प्रकार का कार्य यहाँ पर किया जाना है, दूसरा यहाँ पर जो टेबल है इसके अंदर वो है कि ये पहले किस लेवल पर कार्य किया जाता था और अब ये किस लेवल से कार्य किया जाएगा, कहाँ तक ये कार्य किया जाएगा, इसके बारे में अपने इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले कर्मचारी द्वारा कटौतियों में परिवर्तन की जो सूचना है, यह कार्य पहले डी डी ओ के द्वारा किया जाता था, लेकिन अभी यहाँ पर क्या होगा, एम्प्लॉय को खुद यहाँ पर यह कार्य करना होगा और हर महीने की एक तारीख से लेकर दस तारीख तक पे मैनेजर पोर्टल पर इसको अपडेट करना होगा। और ये जो है इसके लिए कर्मचारी अपना ध्यान रखें, यदि उनके मोबाइल नंबर ऐड नहीं है पे मैनेजर पर या फिर कोई गलत नंबर ऐड है तो यहाँ पर उसको करेक्ट करवा लें कंसर्न जो डी डी ओ है उनके द्वारा, क्योंकि ये जो वेरिफिकेशन का कार्य है ये ओ टी पी के द्वारा संभव होगा। जैसे आपकी यहाँ पर जी पी एफ कटौती है, इनकम टैक्स कटौती है, वो आपको यहाँ पर व्यक्तिगत अप्लाई करना होगा यहाँ पर डिडक्शन के लिए। और इसके बाद में जो आहरण वितरण अधिकारी रहेगा वो यहाँ पर दस से पंद्रह तारीख के बीच में, या फिर ये कह सकते हैं एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक जो आपने रिक्वेस्ट सेंड की है उसको या तो अप्रूव करेगा या फिर उसको रिजेक्ट करेगा। ये कार्य यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट अपने यदि इस पर चर्चा करें तो आहरण वितरण अधिकारी जो आपकी एम्प्लॉय पे डिटेल्स यहाँ अपडेट किया करते थे महीने के अंतिम दस दिनों में, यानी जब आपकी बीस तारीख से यहाँ पर बिल एलोकेशन का कार्य शुरू हुआ करता था तब से, तो वो यहाँ पर जो कार्य है वह यहाँ पर हर महीने की एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक यहाँ पर करना रहेगा। जैसे कर्मचारी का यहाँ पर व्यक्तिगत कोई भत्ता है, अलाउंस है, डिडक्शन है, मास्टर डेटा है, अनुपस्थिति विवरण है आदि, जो जैसे अनुपस्थिति विवरण है ये डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करने रहेंगे। ये मैं आपको प्रोसीजर लास्ट में बताऊंगा स्लाइड्स के माध्यम से और ऑनलाइन पोर्टल के द्वारा कि किस प्रकार से आप कर सकते हैं। यह कार्य भी हर महीने की एक से पंद्रह तारीख तक यहाँ पर डी डी ओ के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट अपने यदि इस पर चर्चा करें तो बिल आवंटन का कार्य यहाँ पर डी डी ओ के द्वारा किया जाता था। बीस तारीख से यहाँ पर हर महीने के बिल एलोकेशन का कार्य जो है शुरू हो जाता था। तो ये जो कार्य है ये अभी ऑटोमेटिक होगा पे मैनेजर पोर्टल के द्वारा बिल नंबर एलोकेशन और जो सैलरी प्रोसेस का है। तो ये अभी बीस तारीख से नहीं होकर सोलह तारीख से होगा, सोलह से बाईस के बीच में, और पे मैनेजर के द्वारा स्वतः किया जाएगा। इसमें डी डी ओ को किसी भी प्रक्रिया में भाग लेने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ डी डी ओ को इतना करना है कि वो जो एम्प्लॉय पे डिटेल्स हैं उनको वेरीफाई कर दें पंद्रह तारीख तक, ताकि जितने भी एम्प्लॉय हैं उन सभी का वेतन बन सके। इसके बाद में दस्तावेज जो अपलोड करने हैं, ये भी आपको पहले जब आप बिल बनाते थे तो बिल प्रोसेस करने के पश्चात आप यहाँ पर दस्तावेज अपलोड करते थे, उनको अब आप हर महीने की एक से पंद्रह तारीख तक यहाँ पर अपलोड कर देंगे। जिस भी किसी बिल के साथ में अपलोड होने हैं, जैसे किसी को आपको सैलरी स्टॉप करना है, इसकी रिलीज करनी है, किसी की पार्शियल पेमेंट बनाना है, ये सारे जो डॉक्यूमेंट हैं आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे एक से लेकर पंद्रह तारीख तक। इसके बाद में आहरण वितरण अधिकारी को जो डी डी ओ फॉरवर्ड जो बिल किए जाते थे वो भी यहाँ पर अब ऑटोमेटिक होंगे। यहाँ पर ये सोलह से बाईस तारीख के बीच में ऑटोमेटिक अग्रेषित कर दिए जाएंगे। आहरण वितरण अधिकारी इसमें भाग नहीं लेगा, ये ऑटो प्रोसेस रहेगा। इसके बाद में जो डिजिटल साइन का जो प्रोसेस था और जो बिल प्रिंट निकालते थे वो प्रक्रिया भी यहाँ पर बंद हो गई है। डिजिटल साइन भी ऑटोमेटिक होगा, यहाँ पर सिंगल सर्वर सर्टिफिकेट के द्वारा यहाँ पर डिजिटल साइन का प्रोसेस हो जाएगा। ये भी हर महीने की सोलह से बाईस तारीख तक संपन्न होगा और तेईस तारीख से जो बिल है वो ट्रेजरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। आहरण वितरण अधिकारी द्वारा इसमें भी कोई भी चेंज नहीं करना है, इसमें किसी भी प्रकार की प्रक्रिया नहीं अपनाई जानी है। इसके बाद में जो ट्रेजरी फॉरवर्ड जो बिल प्रोसेस था वो भी ऑटोमेटिक होगा, तेईस तारीख से स्वतः ही अग्रेषित हो जाएंगे। जो डी डी ओ हैं वो इस प्रक्रिया में भाग नहीं लेंगे, वो यहाँ पर मैनुअल जो है बिल प्रोसेस का कार्य नहीं करेंगे सैलरी के लिए। ओके दोस्तों, thanks for watching.